तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे सस्ते और बेस्ट वायरलास गेमिंग कंट्रोलर्स के बारे में जिने की आप अपने multiple devices जैसे की PC, smart TV, gaming consoles या फिर अपने mobile phones के साथ में connect कर सकते हो और इन सभी gamepads को खरीदने के links आपको नीचे वीडियो description में भी मिल जाएंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चलते हैं अपने gamepads की तरफ तो ये है कुछ सस्ते और बड़िया gaming controllers और इन में से आज हम top 3 को pick करेंगे और top 3 की list में सबसे पहले आता है Samio का SG27 controller देख सकते हो ये आता है कुछ इस तरह के काफी बड़िया से design में साथ ही साथ ये काफी ज़ादा light weight भी है और weight है इसका under 200 grams यहां सामने आपको Samio के branding मिल जाएगी और उसके नीचे है home button gamepad को own करने के लिए आपको इस home button को press करना है और उसके नीचे हमें देखने को मिलती है ये 4 LED lights जिससे हमें इस controller की connectivity और battery charging status के बारे में पता लगता है हलागी gamepad पर हमें किसी भी key पर backlight तो देखने को नहीं मिलती लेकिन यार सभी की सभी keys की quality जो है वो काफी ज़ादा अच्छी है और यहां पर हमें कुछ इस तरह के triggers जो है वो देखने को मिलते हैं और ये pressure sensitive है और जैसा कि मैंने आपको अल्रेडी बताया कि gamepad जो है ये काफी ज़ादा light weight है और इसका weight है under 200 grams और यहां दोनों तरफ हमें rubberize grips भी नहीं मिलती लेकिन अपने इस बढ़िया design और light weight होने के कारण gaming करते वक्ती से hold करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी और gamepad को charge करने के लिए हमें उपर की तरफ एक micro USB port मिलता है जिसे आप अपने किसी भी phone charging adapter के तरू चार्ज कर सकते हो overall design और quality इस controller की काफी ज़ादा अच्छी है तो चलिए अब हम चलते है अपने अगले best controller की तरफ जो की है ये red gear का zonic ये हमें देखने को मिलता है इस green और black color के combination में और amazon पर ये सिरफ इसी एक color में ही available है और quality wise यार ये काफी solid feel होता है यहाँ दोनों ही तरफ हमें sides में कुछ इस तरह की rubberize grips मिलती है तो ऐसे हमें इसे hold करना आपको कुछ हतक comfortable लगेगा यहाँ सामने की तरफ हमें red gear की branding मिल जाएगी और इसे on करने के लिए आपको simply इस home button को press करना है यहाँ पर भी हमें 4 LED lights देखने को मिलती है जो की इस controller की connectivity और battery charging status के बारे में हमें बताती है इसकी भी बाके keys और action keys जो है वो back lead नहीं है लेकिन यार यह जिस price range में हमें मिलता है उसके हिसाब से यह एक value for money product है overall सभी की सभी keys की quality भी काफी जादा अच्छी है और यहाँ पर हमें कुछ इस तरह के थोड़े broad type के triggers मिलते हैं जो की pressure sensitive है इस controller को भी आप अपने किसी भी micro USB cable की तरह चार्ज कर सकते हो और इन सभी gamepads की battery के बारे में हम वीडियो में आगे चलकर detail में बात करेंगे और top 3 की list में अगला best controller है हमारा यह all time favorite Cosmic Byte का Nebula wireless controller यह हमें देखने को मिलता है इस green और black के combination में और Amazon पर यह और भी design patterns में available है और मेरे हिसाब से सबसे बढ़िया design इसी controller का है देख सकते हो हमारे यह controller आता है कुछ इस तरह के simple और बढ़िया से design में सामने हमें यहाँ पर यह fuller price texture मिलता है और साथ ही साथ हमारा यह वाला controller भी काफी जाल light weight है तो ऐसे में इस पर gripping और hold जो है हमें सबसे बढ़िया मिलता है और बाकी gamepads के comparison में सबसे बढ़िया grip हमें इसी gamepad पर मिलती है इसे on करने के लिए यहाँ पीछे की तरफ एक dedicated on-off switch है और gamepad on होने पर हमें यहाँ पर कुछ इस तरह की lights देखने को मिलती है जिससे इसकी battery और connectivity status के बारे में हमें पता लगता है और साथ ही साथ हमें यहाँ पर इन action keys पर भी backlight मिलती है जो कि again इस gamepad को हमारे बाकी gamepad से थोड़ा अलग बनाती है overall सभी की सभी keys की quality काफी बढ़िया है और यहाँ पर हमें कुछ इस तरह के triggers देखने को मिलते है यहाँ पर भी हमें pressure sensitive triggers दिए गए है और इसे भी हम किसी भी micro USB cable के थोड़ों चार्ज कर सकते है overall gamepad का design और quality जो है वो काफी ज़ादा अच्छी है उसके लावा connectivity के लिए हमारा एक cosmic byte का नेभी उला आता है इस normal size के USB wireless receiver के साथ में और हमारे बाकी दोनों gamepads के साथ में हमें कुछ इस तरह के nano USB wireless receiver देखने को मिलते हैं लेकिन SAMU के SD27 controller को अब Bluetooth के साथ भी अपने mobile phone या फिर fire tv stick के साथ में connect कर सकते हो और market में इस वक्त यही एक ऐसा controller available है जो कि fire tv stick के साथ में fully compatible है अब बात करते हैं की pricing की तो cosmic byte का नेभी उला तकरीबन 1200 से 1500 रपी की price में हमें Amazon या फिर flip card पर मिल जाएगा और वही red gear का zonic सिरफ 1200 रपी की price में available है उसके इलावा Samu के SD27 का price इन दोनों controller से थोड़ा सा जादा है यह आपको Amazon पर तकरीमन 2000 रपी की price में मिलेगा और इस controller का price इसलिए थोड़ा सा जादा है क्योंकि यह हमें मिलता है dual connectivity options के साथ में मतलब कि यह in-built Bluetooth connectivity को तो support करता ही है और साथ ही साथ आप इसे USB wireless receiver के थ्रूँ भी connect कर सकते हो जो कि आपको इसके साथ में box में ही मिलती है अब बात करते हैं इनके connectivity options की तो इस तीनों ही controllers को आप अपने multiple devices जैसे कि smart Android TV, अपने PC, gaming consoles या फिर mobile phone के साथ में भी connect कर सकते हो लेकिन SAMU का SD27 controller Fire TV stick के साथ में भी काम करता है और इस वक्त मार्किट में यही एक ऐसा gamepad available है जो कि हमारे Fire TV stick के साथ में fully compatible है और साथ ही में SAMU का यह SD27 controller dual connectivity को भी support करता है मतलब कि आप इसे अपने Fire TV stick, mobile phone या फिर smart TV के साथ में जूटिव से connect करी सकते हो और PC और बाकी के devices के साथ में यह USB wireless receiver के दुरूँ काम करता है और तीनों ही gamepads, essence और direction को देनों को ही support भी करते हैं तो देख सेकते हो कि मैंने अभी इस controller को अपने Windows 11 computer के साथ में connect किया हुआ है और हमारे PC के साथ में यह Azure Xbox controller recognize होते हैं उसके इलावा यह तीनों ही controller Windows 10 और Windows 11 PC के साथ में पूरी तरह से compatible है अब बात करते हैं इन पर मिलने वाली battery और इनकी wireless range की तो Samio के इस SG27 gamepad पर हमें 600 mAh की battery मिलती है और तकरीवें 12 गंटे का playback ताई हमें इस पर मिल जाता है और वही पर इसकी wireless range की इदो हम बात करें तो 6-8 मिटर की wireless range हमें controller पर अराम से मिल जाती है उसके लावा हमारे इस cosmic bike के निबियोला पर भी हमें 600 mAh की battery मिलती है गेंपैड तकरीबन 2 गंटे में फुली charge हो जाता है और एक बार फुल charge होने पर हमें इस पर 12 गंटे का playback time मिलता है जोगी ये काफी बड़िया battery backup है और वही पर इसकी wireless range की इदो हम बात करें तो इस गेंपैड पर आपको अराम से 8 मिटर की wireless range मिल जाती है और red gear के इस जॉनिक पर हमें कितने capacity की battery मिलती है ये कही पर भी clearly mention नहीं है वैसे battery इसकी भी तकरीबन 2 गंटे ये full charge हो जाती है तो एक बार battery full charge होने पर हमें यहाँ पर 8 गंटे का playback time मिलता है इसकी इलावा 608 मिटर की wireless range हमें इस गेंपैड पर बड़े अराम से मिलती है तो चलिए अब हम बात करते हैं इन पर मिलने वाली vibration और इनके triggers की तो ये तीनों ही गेंपैड आते हैं dual vibration motors के साथ में और तीनों पर हमें pressure sensitive triggers में मिलते हैं और cosmic fight के निमियुला पर हमें कुछ इस तरह की बड़िया vibration feedback मिल जाती है वही पर red gear के जॉनिक पर भी pressure sensitive triggers अवेलेबल है और हमारे बागी दोनों गेंपैड के comparison में सबसे बड़िया triggers हमें इसी गेंपैड पर मिलते हैं और इस पर भी हमें साथी अच्छी vibration feedback मिलती है सेमियों के इस SG27 के triggers को भी आप यहाँ पर देख सकते हो जो की बिल्कुल perfectly काम करते है और इस वाले controller पर भी हमें solid vibration feedback मिलती है तो फ्रेंज ये थे हमारे तीन best wireless gaming controllers और आप मुझे नीचे comment करके ज़रूर से बताइएगा कि आपको इन तीनों controllers में से कौन साथा बढ़िया लगा और आप कौन से gamepad की दरफ जाना पसंद करोगे उसके लावा ये तो इन तीनों controllers देबारे में आम उसे कुछती ये पूछना चाते हो तो आप मुझे नीचे comment करके या फिर मुझे email करके भी पूछ सकते हो तो फ्रैंस ये ही कुछता है इस वीडियो में आपको आपको ये वीडियो पसंद आई हो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो यार इसे like और share जरीशे कर देना और अब हम मिनें इस video में तब तक के लिए बाई